हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका ITI and CITS welder trade channel में। दोस्तों आज की जो वैकेंसी आपकी वो ISRO में वैकेंसी आपकी निकली है। ISRO दोस्तों आपको पता है क्या चीज़ है। ISRO दोस्तों वह एक कंपनी है जो भारत सरकार चलाती है और दोस्तों ये जो है अंतरिक्ष वाला काम इसमें होता है, ठीक है। अंतरिक्ष में हवाई जहाज़ वगैरह भेजना आपको पता भी होगा, चंद्रयान टू, चंद्रयान थ्री जो भी होता है ISRO के द्वारा ही ये सारी चीज़ें ऊपर जो है भेजी जाती है अंतरिक्ष में। तो दोस्तों इसमें अगर जॉब अगर आप लगते हैं तो बहुत ही रिस्पेक्टफुल जॉब है और दोस्तों यहाँ पे जॉब करना बहुत ही गर्व की बात मानी जाती है, ठीक है। और दोस्तों आपकी ITI से वैकेंसी निकली है, वेल्डर ट्रेड और अदर ट्रेड से वैकेंसी निकली है। तो दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और वीडियो आपको पसंद आए और दोस्तों हेल्पफुल लगे तो दोस्तों इस चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, ठीक है। दोस्तों हमारे इस चैनल पर दोस्तों welder trade related job theory practical question answer सारी चीज़ प्रोवाइड की जाती है। तो आपने नहीं देखा तो वीडियो की प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, वहाँ पे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी। फिर भी नहीं मिलती तो कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिए, वहाँ पे दोस्तों आपको सारी जानकारी दी जाएगी, ठीक है दोस्तों। अगर दोस्तों हो सके तो उस पर वीडियो भी बनाई जाएगी आपके कमेंट के ऊपर। दोस्तों चलिए दोस्तों इसके बारे में जान लेते हैं। बहुत ही बढ़िया वैकेंसी है, अगर आप इसमें जाते हैं तो समझ लीजिए कि आपका जीवन जो है सफल है, आपका ITI करना, आपकी पढ़ाई लिखाई जो भी है सफल हो जाएगी, ठीक है। तो दोस्तों ये देखिए यहाँ पे, यहाँ पे दोस्तों ये देखिए भारत सरकार की कंपनी है, अंतरिक्ष विभाग में आपका है डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस और ये दोस्तों इंडियन स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन। दोस्तों जो स्पेस में चीज़ों की खोज करते रहते हैं ये। और दोस्तों ये महेंद्रगिरी जहाँ पे है, ये कॉम्प्लेक्स है इसका। तो दोस्तों यहाँ पे आपका मतलब जॉब यहाँ पे रहेगी ISRO वाली साइड पे, ठीक है। दोस्तों वहाँ पे आपको कोई परेशानी नहीं होगी, वहाँ पे सारा हॉस्टल की सुविधाएं रहती है, रहने के लिए रूम फैसिलिटीज़ बहुत बढ़िया मिलती है, ठीक है। और सैलरी भी बहुत ही अच्छी मिलती है, ठीक है। तो दोस्तों सारी चीज़ में डिस्कस करेंगे। और दोस्तों ये जो आपका एप्लीकेशन है वो ऑनलाइन सबमिट होगा, ठीक है। ऑनलाइन आपको फार्म भरवाना है, ठीक है। तो सारी चीज़ जानेंगे, फीस कितनी लगेगी और क्या इसमें होगा, ठीक है। यहाँ पे देखिए पहला जो पहली पोस्ट जो है, ये सबसे पहले दोस्तों आपको पोस्ट कोड ध्यान कर लेना है, ठीक है। जो भी पोस्ट के लिए अप्लाई कर रहे हैं, जैसे कि आप टेक्नीशियन असिस्टेंट मैकेनिकल है तो तेरह नंबर आपको ध्यान कर लेना है। इसकी वजह से आपको दोस्तों क्लियर होता चला जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों मैं वेल्डर ट्रेड के बारे में बताता हूँ, ठीक है। तो ये दोस्तों मैंने बता दिया एक तरह से। तो अगर आप टेक्नीशियन असिस्टेंट है मैकेनिकल में अगर आप जाना चाहते हैं तो फर्स्ट क्लास डिप्लोमा आपके पास होना चाहिए मैकेनिकल इंजीनियर में, ठीक है। ये ये सारी चीज़ दोस्तों डिप्लोमा वालों के लिए, तो डिप्लोमा की हम बात नहीं करेंगे, हम चलते हैं दोस्तों ITI पे। ITI पे दोस्तों देखिए यहाँ पे सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे ITI वाले हैं, यहाँ पे फिटर, ठीक है, फिटर, ये देखिए टेक्नीशियन बी में फिटर की पोस्ट है, ये ITI वालों के लिए। दोस्तों यहाँ तक जो है डिप्लोमा वालों के ऊपर की पोस्ट थी और दोस्तों नीचे जो है ये ITI वालों की पोस्ट है। सबसे पहले फिटर, दोस्तों फिटर आपको पता बहुत ही प्रचलित ट्रेड है ITI में। तो फिटर से आपकी पोस्ट जो निकली है वो ट्वेंटी पोस्ट, ट्वेंटी पोस्ट जो है निकली है। फिटर से कितनी पोस्ट निकली दोस्तों आपकी, ट्वेंटी पोस्ट निकली है। तो फीटर से दोस्तों आपकी निकली है कितनी, ट्वेंटी पोस्ट। ये देखिए यहाँ पे इसके बारे में आपको बता देता हूँ, ट्वेंटी पोस्ट निकली है। और दोस्तों यहाँ पे आपको क्या चीज़ चाहिए आपको बता दूँ कि आप दसवीं पास आउट होने चाहिए, दसवीं पास आउट कम से कम आप होने चाहिए। और फीटर ट्रेड से आप एनसीवीटी और एनटीसी यानी अपने अप्रेंटिसशिप भी कर रखी हो फीटर ट्रेड करने के बाद, ठीक है। तो दोनों आपको चाहिए होगा इसमें फॉर्म अप्लाई करने के लिए। फॉर्म अप्लाई करने के लिए दोस्तों आपको क्या क्या चाहिए आपको बता दूं दोबारा, दसवीं की सर्टिफिकेट मार्कशीट, ITI का सर्टिफिकेट और अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट, ठीक है। आपने कहीं से भी अप्रेंटिसशिप करी हो, ये तीन चीज़ें आपकी होनी चाहिए, तब इसमें आप फॉर्म जो है अप्लाई कर सकते हैं। इसलिए दोस्तों आपको कहता हूँ कि अप्रेंटिसशिप पे ध्यान दीजिए। आपने अप्रेंटिसशिप नहीं किया तो पहले जाके अप्रेंटिसशिप कीजिए, आपको सारी चीज़ों में, सारी वैकेंसी में आपको प्रेफरेंस दिया जाएगा, ठीक है। तो दोस्तों जिन्होंने ITI करी है और अप्रेंटिसशिप करी है और दसवीं करी है तो इस फॉर्म में, इस फॉर्म को आप भर सकते हैं, ठीक है। दूसरा दोस्तों पोस्ट जो है ITI वालों के लिए वो है इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक का। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक जो दोस्तों यहाँ भी दोस्तों दसवीं पास आउट और इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक से ITI कर रखी हो उन्होंने और अप्रेंटिसशिप करी हो, ठीक है। वेल्डर ट्रेड, वेल्डर ट्रेड दोस्तों ये आप पोस्ट कोड याद कर लीजिए, ट्वेंटी पोस्ट कोड है वेल्डर ट्रेड वाले के लिए और तीन पोस्ट निकाली गई है। और तीन पोस्ट में दोस्तों इस सेम ऐसे ही दसवीं मांग रखी है और ITI से वेल्डर ट्रेड पास आउट होने चाहिए, एनसीवीटी से, एससीवीटी दोस्तों एनसीवीटी और एनटीसी यानी अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट भी आपके पास होना चाहिए, ठीक है। तो ये चीज़ है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये मैंने बता दिया। और जितने भी ITI वाले हों सेम यही आपको जो है क्वालिफिकेशन चाहिए, दसवीं और उसके बाद ITI जो भी ट्रेड है आपके पास और उसके बाद अप्रेंटिसशिप का सर्टिफिकेट, जिसको दोस्तों एनएसी बोलते हैं, नेशनल अप्रेंटिस सर्टिफिकेट बोलते हैं, ठीक है दोस्तों। तो ये मैंने आपको बता दिया। अब दोस्तों आपको जो है एक चीज़ मेरी, मैं, मेरी मान लीजिए पोस्ट कोड अगर ट्वेंटी रखते हैं हम, जैसे पोस्ट कोड ट्वेंटी है तो इसके बारे में हमें सारी चीज़ पता चलती जाएगी कि क्या क्या इसमें हमें फीस लगेगी और क्या हमें आ, मतलब सैलरी मिलेगी, ठीक है। तो दोस्तों ये देखिए बीस नंबर, आप भी अगर आप फीटर से हैं तो पंद्रह नंबर आप याद कर लीजिए, ठीक है। मैं दोस्तों बीस लेके चलता हूँ। बीस में आपको चाहिए क्या चीज़ चाहिए ये मैंने बता दिया आपको, दसवीं ITI और अप्रेंटिसशिप।
उसके बाद दोस्तों नीचे चलते हैं, देखिए नीचे हम चलते हैं तो ये सारे हैवी व्हीकल ड्राइवर के लिए है। ये सारे दोस्तों जो हैवी व्हीकल ड्राइवर में जाना चाहते हैं तो ये अपना चेक कर लीजिएगा। फायरमैन के लिए ये है, ठीक है। और दोस्तों ये जो है इसकी फुल फॉर्म बता रखी है इन सब चीज़ों की। ये you are मतलब क्या होता है, अनरिजर्व्ड, अनरिजर्व्ड, ओबीसी होता है अदर बैकवर्ड क्लास, तो ये हमें ज़रूरत नहीं है, हमें इस सब इनकी ज़रूरत नहीं है। अगर दोस्तों आप पढ़ना चाहते हैं तो दोस्तों मैं टेलीग्राम पे इसका पीडीएफ का लिंक दे दूंगा, वहाँ पे आप जाके देख सकते हैं। ITI and CITS welder trade आप सर्च करेंगे टेलीग्राम पे तो वहाँ पे आपको मिल जाएगा। वहाँ मैं आपको इस वो इस पीडीएफ को सेंड कर दूंगा, तो वहाँ से आप अच्छे से आप पढ़ सकते हैं। और भी आगे दोस्तों ये देखिए, जब आपका एप्लीकेशन जो है ऑनलाइन कब तक रहेगा, तो चौबीस चार दो हज़ार तेईस तक ये आपका ऑनलाइन रहेगा, ठीक है। अप्रैल तक आपका ऑनलाइन ऑनलाइन रहेगा, ठीक है दोस्तों। तो चौबीस अप्रैल तक आप इस फॉर्म को भर सकते हैं। अभी दोस्तों आज जो डेट है, आज जितनी तारीख मैं आपको बना रहा हूँ वीडियो, ये अट्ठाईस मार्च अट्ठाईस मार्च है, ठीक है। तो ये मैंने बता दिया आपको। और दोस्तों ये हैवी हैवी व्हीकल ड्राइवर के लिए ये पोस्ट है, पोस्ट कोड दस आप याद कर सकते हैं, ठीक है। हमारा दोस्तों पोस्ट कोड क्या था, ट्वेंटी पोस्ट कोड है हमारा, ठीक है। वेल्डर ट्रेड वालों के लिए ट्वेंटी पोस्ट कोड है। दोस्तों ये जो हाइट रिक्वायरमेंट है पोस्ट कोड आठ के लिए है, तो पोस्ट कोड अगर आपका आठ है तो ये आपके पास सारी जो है होनी चाहिए फिटनेस के लिए। आगे दोस्तों ये देखिए यहाँ पे दे रखा है, ये सारी चीज़ें जो है पोस्ट कोड एट के लिए था। और दोस्तों जो हमें चाहिए वो देखते हैं हम। जो दोस्तों आपको ऑनलाइन सबमिट करना होगा तो आपका जो ईमेल आईडी है आपका दोस्तों मतलब करेक्ट होना चाहिए और कंपलसरी है ईमेल आईडी आपके लिए, ठीक है। क्योंकि दोस्तों ईमेल आईडी पर ही आपका सारा चीज़ आएगा, सारी जो है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन वगैरह और एप्लीकेशन आप भरते हैं तो उस पर लिंक आता है, और दोस्तों आपका जो एडमिट कार्ड आता है वो भी आपको जो है ईमेल पे ही आएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपके ईमेल आपका करेक्ट होना चाहिए, जब भी आप फॉर्म भरें तो ईमेल आपका करेक्ट होना चाहिए। एज लिमिट की बात की जाए, एज लिमिट आपका मिनिमम कम से कम अठारह साल आपके होने चाहिए और पैंतीस साल तक आप इसमें फार्म भर सकते हैं, ठीक है। तो अठारह से लेके पैंतीस साल के बीच के अगर आप हैं ऑल अदर पोस्ट, ठीक है, तो आप इसमें फार्म जो है भर सकते हैं, ठीक है दोस्तों। आगे दोस्तों मैंने आपको बताया था कि आप पोस्ट कोड जरूर ध्यान रखें। तो टेक्नीशियन असिस्टेंट की सैलरी देखिए यहाँ पे क्या बता रखी है, ये चौवालीस हज़ार नौ सौ रुपये है टेक्नीशियन असिस्टेंट की सैलरी। लेकिन दोस्तों हमें जो ITI वालों की है, ITI वाली की पोस्ट कोड क्या थी, तीन पंद्रह बीस चौदह, ये आपकी सैलरी रहेगी इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये, ठीक है। जो है मंथली बेसिक पे आपका रहेगा इक्कीस हज़ार सात सौ रुपये और दोस्तों ये बढ़ के आपका उनहत्तर हज़ार एक सौ रुपये तक हो सकता है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों बहुत ही अच्छी सैलरी है मानी जाती है। तो ये आप पोस्ट कोड के हिसाब से आप पता लगा सकते हैं क्या पोस्ट कोड है, क्या हमारी सैलरी रहेगी, ठीक है। तो ये मैंने आपको बता दिया दोस्तों सैलरी के बारे में।
अब दोस्तों देखिए यहाँ पे रिटन टेस्ट के बारे में क्या क्या रखा है। तो पोस्ट कोड था हमारा ट्वेंटी ट्वेंटी में दोस्तों पोस्ट कोड है टेक्नीशियन असिस्टेंट टेक्नीशियन बी के लिए और ड्राफ्टमैन के लिए। तो सबसे पहले आपका रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद स्किल टेस्ट होगा, दो चीज़ें आपकी होंगी, ठीक है दोस्तों। उसी तरह दोस्तों दसवें और तेरह नंबर पोस्ट कोड था, तो रिटन टेस्ट और स्किल टेस्ट होगा। और आठ नंबर के लिए उनका दोस्तों रिटन भी होगा, स्किल भी होगा, एफिशिएंसी टेस्ट भी होगा और मेडिकल एग्जाम भी उनका होगा, ठीक है। तो ये आठ वालों के लिए फायरमैन की जो पोस्ट अप्लाई करेंगे उनके लिए होगा। दोस्तों जो आपका एग्ज़ाम होगा वो सीबीटी एग्ज़ाम होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा, ठीक है। और कंप्यूटर बेस्ड एग्ज़ाम होगा और नेगेटिव मार्किंग भी आपकी होगी। तो दोस्तों वो भी आपको बता देता हूँ नेगेटिव मार्किंग कितनी है। तो नेगेटिव मार्किंग जो है आपका, ये देखिए यहाँ पे लिखा है जीरो पॉइंट तैंतीस मार्क्स जो है डिडक्ट किए जाएंगे। अगर आपका एक नंबर, एक क्वेश्चन आप सही करते हैं तो एक नंबर आपको मिलेगा, गलत करते हैं तो जीरो पॉइंट तैंतीस आपका जो है नंबर जो इसमें से काट लिया जाएगा। और डेढ़ घंटे का आपका एग्जाम रहेगा, जो नब्बे मिनट दोस्तों होता है डेढ़ घंटे का एग्जाम। और टोटल जो आपके क्वेश्चन आएंगे वो अस्सी क्वेश्चन जो आएंगे आपके एग्जाम में, ठीक है। पहले दोस्तों सारी चीज़ ने बता रखी है, आप दोस्तों इसको पढ़ेंगे इस पीडीएफ को तो आपको सारी चीज़ें पता लग जाएंगी, ठीक है दोस्तों। तो ये सारी चीज़ें थी दोस्तों। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे दे रखा है स्किल टेस्ट के बारे में दे रखा है, ठीक है। स्किल टेस्ट का सिलेबस क्या रहेगा, लेकिन दोस्तों इसमें पोस्ट कोड अपना नहीं दे रखा है तो हम इसको नहीं पढ़ेंगे। पोस्ट कोड दोस्तों ट्वेंटी दे रखा है तो इसको देख लेते हैं एक बार। पोस्ट कोड आपका स्किल टेस्ट रहेगा सौ नंबर का, ठीक है, सौ नंबर का रहेगा आपका। और कम से कम आपको चालीस नंबर जो है लेने पड़ेंगे आपको स्किल टेस्ट क्वालिफाई करने के लिए। स्किल टेस्ट में दोस्तों आपको जो एप्लीकेशन वो बुलाए जाएंगे, स्टूडेंट बुलाएंगे, one is to five ratio का बुलाया जाएगा स्किल टेस्ट के लिए, ठीक है दोस्तों। यही चीज़ें थी, इन सारी चीज़ों के बारे में आपको पता होना चाहिए। और दोस्तों how to apply, apply आपको कैसे करना है तो इस वाली वेबसाइट पे जाके आपको अप्लाई करना है, ठीक है। चौबीस चार दो हज़ार तेईस तक आपको अप्लाई करना है इस फॉर्म को। सत्ताईस तीन से दोस्तों आपके फार्म भरने जो है स्टार्ट हो चुके हैं। और दोस्तों आपको मैंने पहले बता दिया कि ईमेल आईडी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तो ईमेल आईडी आपके पास नहीं है तो ईमेल आईडी बनवा लीजिए, ठीक है दोस्तों। और करेक्ट ईमेल आईडी बना लीजिए और पासवर्ड उसका ज़रूर आपको याद रखना है, ठीक है। तो दोस्तों ये सारी चीज़ें थी आपको बतानी। एक चीज़ और दोस्तों आपको बता दूं कि अगर आप पोस्ट कोड ट्वेंटी में हैं तो दोस्तों ट्वेंटी के लिए आपको क्या क्या जो है सर्टिफिकेट चाहिए होगा अपलोड करने के लिए, ठीक है। जो ITI वाले हैं उनके लिए बता दूं तो सबसे पहले आपको दसवीं का मार्कशीट आपके पास होना चाहिए। उसके बाद बारहवीं आपने कर रखी तो बारहवीं की मार्कशीट भी होनी चाहिए। और दोस्तों ITI कर रखी तो ITI की भी मार्कशीट होनी चाहिए, ठीक है। उसके बाद आधार कार्ड या पैन कार्ड में से कोई एक चीज़ होना चाहिए। कास्ट का सर्टिफिकेट आपके पास है तो वो भी होना वो भी होना चाहिए। और फिजिकल हैंडीकैप्ड है तो वो भी, एक्स सर्विसमैन है तो वो भी सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। और दोस्तों कब आपने ज्वाइनिंग करी, कब आपको रिटायरमेंट मिली एक्स सर्विसमैन से, तो वो सारी चीज़ें आपके पास होनी चाहिए। और दोस्तों बैंक पासबुक फ्रंट पेज आपका होना चाहिए, जिसमें दोस्तों आपके पैसे जो है रिफंड भी कर सकते हैं और रिफंड पर्पज़ के लिए आपको बैंक की फर्स्ट पेज जो होती है उसको स्कैन करके आप उसको अपलोड करेंगे, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको ITI वालों के लिए होनी चाहिए, ठीक है दोस्तों। ये सारी चीज़ें मैंने आपको दोस्तों बता दिया। दोस्तों फिर भी आपको कोई दिक्कत है, कोई परेशानी है फिर तो आप कमेंट में पूछ सकते हैं, ठीक है। Refund refundable of application fees, ठीक है। तो दोस्तों जो मतलब दोस्तों इसमें पूछा इसमें है, अगर उनको लगेगा कि रिफंड करना है तो दोस्तों वो रिफंड भी आपके पैसे कर देंगे, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ देखिए जो टोटल एप्लीकेशन फ़ीस जो है पाँच सौ रुपये आपकी है, ठीक है। एप्लीकेशन फ़ीस पाँच सौ रुपये है और टेक्नीशियन बी के लिए यानी जो ITI के लिए है पोस्ट कोड ट्वेंटी देख सकते हैं आप, पाँच सौ रुपये आपको फ़ीस लगेगी। अदर जो है एस सी एस टी जिनको छूट मिलेगी वो चार सौ रुपये फ़ीस पेमेंट करेंगे। जो भी दोस्तों उनके हिसाब से अगर आप एस सी एस टी है, एक्स सर्विसमैन में एक्स सर्विसमैन में आते हैं, डी फिजिकल हैंडीकैप्ड है तो उनको चार सौ रुपये उनकी पेमेंट करेंगे, ठीक है। तो सारी चीज़ें आपको मैंने बता दी लगभग, ठीक है दोस्तों। तो लास्ट डेट दोस्तों आपको बता दूं एक बार और जाते जाते कि चौबीस चार दो हज़ार तेईस आपकी लास्ट डेट है। स्टार्टिंग डेट दोस्तों सत्ताईस मार्च दो हज़ार तेईस, ठीक है दोस्तों। तो आप जल्दी से जल्दी इसको अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है दोस्तों, और अपनी पढ़ाई को स्टार्ट कर दीजिए क्योंकि दोस्तों आपको बहुत ज़्यादा क्वेश्चन जो है आपके वेल्डर ट्रेड थ्योरी से क्वेश्चन आपके आने वाले हैं, ठीक है दोस्तों। तो कैसी लगी वीडियो, वीडियो पसंद आए आपको तो एक लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया आपने सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पर मिलती रहे, ठीक है दोस्तों। तो मिलते हैं अगली वीडियो में, थैंक्स फॉर वॉचिंग।